नमस्कार बच्चों, कक्षा दस एक्सरसाइज चार पॉइंट तीन क्वेश्चन नंबर तीसरे का प्रथम भाग हम कर रहे हैं। देखिए, हमें एक समीकरण दी गई है x minus one upon x बराबर तीन, जहाँ पर x जो है वह शून्य के बराबर नहीं है। इसका क्या मतलब है x शून्य के बराबर? क्योंकि यहाँ x नीचे है तो इसका मतलब ये ज़ीरो हो जाएगा, तो किसी नंबर को ज़ीरो से भाग करेंगे तो वह इनफाइनाइट बन जाएगा, वो हमने बनाना नहीं इसका, इसीलिए हमने बोला x ज़ीरो के बराबर नहीं है। ठीक है बच्चों, अब हम सबसे पहले क्या करेंगे, इसका द्विघात समीकरण पहले बनाएंगे, उसके बाद हम इसे आगे हल करेंगे। देखिए इसको कैसे द्विघात समीकरण बनेगा। सबसे पहले यदि इस x के नीचे कुछ नहीं है तो यहाँ पर है वन। अब x और एक का लघुत्तम आ जाएगा x, x को इस नीचे वाले से भाग करेंगे, जो उत्तर आएगा उसको ऊपर वाले से गुना करेंगे। x को वन से गुना किया तो आया x, उस x को ऊपर x से गुना कर दो, x गुना x होता है x स्क्वायर माइनस, दोबारा समझ लो, x को वन से भाग किया तो आया x, x को ऊपर x से गुना कर दिया x स्क्वायर, बीच में माइनस का निशान था माइनस डाला। अब x को x से भाग करेंगे, x को x से भाग करा, x x cut गया, बच गया एक, एक को ऊपर एक से गुना कर दिया तो आया एक, बराबर है तीन। अगले स्टेप में ये x इस पूरी रकम के साथ यहाँ भाग हो रहा है, उधर जाएगा तो गुना हो जाएगा, तो हमारे पास बच गया x स्क्वायर माइनस वन, ये ऊपर वाली रकम। ये x, ये वाला x इधर इनके साथ भाग हो रहा था, उधर जाके यह तीन से गुना हो जाएगा तो ये बन जाएगा ऐसे तीन एक्स। अगले स्टेप में ये तीन एक्स है बराबर से इधर, इसको बराबर के इधर लाएंगे ताकि द्विघात समीकरण बने। ये तीन एक्स यहाँ प्लस का है, जब ये इधर जाएगा तो ये हो जाएगा माइनस का, तो x वाली रकम पहले और माइनस वन बाद में बराबर ज़ीरो। अब ये जो रकम है ये बन गई a x square plus b x plus c बराबर ज़ीरो जैसी, यानी कि द्विघात समीकरण जैसी। तो अब यहाँ से देखिए ए किसके बराबर होगा, मिला लो, एक्स स्क्वायर के साथ कुछ नहीं है यानी वन है, तो एक्स स्क्वायर एक्स स्क्वायर ए किसके बराबर होगा वन के। एक्स वाली रकम एक्स वाली रकम, बी किसके बराबर हो जाएगा माइनस तीन के बराबर। इसी प्रकार से बच्चों देखो प्लस सी माइनस वन, तो सी किसके बराबर हो जाएगा माइनस वन के बराबर हो जाएगा। ठीक है बच्चों, अब हम इसे द्विघात सूत्र के हिसाब से सॉल्व करेंगे। तो हम लिखेंगे द्विघात सूत्र के अनुसार, द्विघात सूत्र क्या कहता है, x किसके बराबर है minus b plus minus under root b square minus four a c बटा टू ए, यही है ना बेटा द्विघात सूत्र। तो इसमें हम वैल्यूज पुट करते हैं। देखिए x बराबर माइनस तो माइनस बी, देखो b कितना था माइनस थ्री, तो ये मैंने ब्रैकेट में क्यों लिखा ताकि दो निशान इकट्ठे ना हो जाए।
प्लस माइनस तो plus minus under root b square, b है माइनस थ्री का whole square minus minus four into a, a कितना है वन, इंटू सी, सी कितना है देखिए माइनस वन, ये सारे के ऊपर रूट है और पूरे के नीचे कितना है two a, two into a, a कितना है देखिए वन। अब हम इसे हल करेंगे, x बराबर देखो minus minus into minus plus, तो माइनस इंटू माइनस थ्री हो गया प्लस थ्री, आगे है प्लस माइनस, प्लस माइनस का मतलब क्या होता है एक बार प्लस लेंगे एक बार माइनस, वो आगे जाके करेंगे। और रूट के अंदर क्या हो गया माइनस का स्क्वायर प्लस तीन का स्क्वायर होता है नौ। <clears throat> आगे देखो ये तीनों आपस में गुना हो रहे हैं, चार एकम चार, चार एकम चार, माइनस इंटू माइनस प्लस बटा दो एकम दो। ये समझ आ गया बच्चों आप सबको। अब इसे हल करिए, देखिए तीन प्लस माइनस नौ चार तेरह, ये रूट के नीचे है तेरह बटा दो। अब हम क्या करेंगे, एक बार प्लस की रकम लेंगे और एक बार माइनस की। तो जब प्लस की रकम लेंगे तो हमारे पास आ गया तीन प्लस रूट तेरह बटा दो। जब माइनस की रकम लेंगे तो आ गया तीन माइनस रूट तेरह बटा दो। सॉरी ये यहाँ नहीं आएगा, इधर आएगा, इधर। ठीक है बच्चों, ये बटा जो है तीन माइनस रूट तेरह बटा दो के नीचे है। तो देखो रूट वाली रकम है, ये बिना रूट वाली रकम, रूट बिना रूट वाली रकम है, तेरह का रूट निकलता नहीं, इसका मतलब ये हमारे पास पहला मूल आ गया, ये हमारे पास दूसरा मूल आ गया। यही हमें निकालना था, इसके समीकरणों के मूल ज्ञात करने थे। सबसे पहले हमें द्विघात समीकरण दी नहीं गई थी, हमने उसको द्विघात समीकरण बनाया। कैसे बनाया, x और एक का लघुत्तम लिया, x को वन से भाग किया x, x गुना x, x square minus x को x से भाग किया one, one into one, one बराबर तीन। x यहाँ पे इनके साथ भाग हो रहा है, ये x उधर आके गुना हो गया, एक्स स्क्वायर माइनस वन बराबर ये उधर आके गुना हो गया तीन एक्स। तीन एक्स को इधर ले आए तो ये समीकरण बन गई। उसके बाद द्विघात सूत्र लगा के हमने इस समीकरण के दोनों मूल निकाल दिए हैं। आशा करता हूँ ये प्रश्न आपको बड़े अच्छे से समझ आया होगा। धन्यवाद।